हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आपके छोटे-छोटे कन्फ्यूजन जो हैं वो अभी भी बने हुए हैं, लगातार आपकी कमेंट्स आ रही हैं। कुछ कन्फ्यूजन मैं आज फिर से दूर करने वाला हूं। पहला क्वेश्चन है कि वर्ग दो की वेरिफिकेशन डेट कब तक आएगी? तो दोस्तों जैसे आपको मालूम है कि वर्ग एक की वेरिफिकेशन डेट आ चुकी है और इसमें यदि आप भोपाल का शेड्यूल देखेंगे तो जो लास्ट डेट है वेरिफिकेशन की वो यहाँ पर 16 जुलाई 2020 डली हुई है। वर्ग एक की यदि हम फाइनल सत्यापन उपरांत अंतिम चयन सूची या प्रतीक्षा सूची की बात करें तो वो जुलाई 2020 में जारी हो जाएगी। बात करें वर्ग दो की दोस्तों तो यहाँ पर लिखा है सत्यापन उपरांत अंतिम चयन सूची प्रतीक्षा सूची का प्रकाशन अगस्त 2020 में, यानी कि दोनों में थोड़ा सा अंतर है चयन सूची जारी करने में। और वर्ग दो का जो आपका शेड्यूल जारी हो जाएगा दोस्तों, मैं अनुमानित रूप से कह सकता हूं कि इस वीक में जारी हो जाएगा, यानी कि आपका मंडे से लेके और सैटरडे के बीच में कभी भी जारी हो जाएगा। जो भी शेड्यूल होता है वो करीबन 8 से 10 दिन यानी कि एक सप्ताह पहले तो डाला ही जाता है और वो शेड्यूल यहाँ पर अपडेट हो जाएगा दोस्तों। जैसे ही होगा मैं लेकर आऊँगा, तो कोई चिंता नहीं है, आपका जो अगला सप्ताह आने वाला है उसमें वर्ग दो का जारी हो जाएगा। बहुत से भाई बहनों के क्वेश्चन है कि आदिम जाति कल्याण विभाग वर्ग दो का कोई शेड्यूल जारी नहीं हुआ है दोस्तों, तो डेफिनेटली ये अपने आप में सच्चाई है कि कोई भी जारी नहीं हुआ है। और ये सोशल मीडिया अभियान भी दोस्तों इसी के लिए चलाया गया था कि जनजाति विभाग वर्ग दो का रोस्टर जल्दी से जारी हो, नियम अनुसार जल्दी से ज्वाइनिंग हो, जिसमें आपने काफ़ी सहयोग दिया दोस्तों। उम्मीद यहाँ पर यह है कि जुलाई में ये जारी हो सकता है और जुलाई के फर्स्ट वीक में यदि ये जारी हो जाता है तो आपकी जो उच्च माध्यमिक की जितनी सीटें हैं और जैसे जारी हुई हैं उसी हिसाब से माध्यमिक शिक्षक की जो सीटें हैं वो यदि बताती जाएं तो जिनका डीपीआई में नहीं हुआ है उन्हें एक चांस आपके जनजाति विभाग में मिल जाए। तो उसके लिए फिर से हमें सोशल मीडिया के द्वारा मांग करनी होगी और बहुत से लोग जगह जगह जाकर ज्ञापन भी दे रहे हैं इसके लिए, उसका भी हमें समर्थन करना होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। दस्तावेज तो दोस्तों आपको पता ही है कि जो आपने अपलोड किए हैं वही ले जाने हैं। बहुत से लोग अभी भी ये पूछ रहे हैं कि सर आय प्रमाण पत्र ले जाना पड़ेगा क्या या फिर और कुछ ले जाना पड़ेगा, तो आय प्रमाण पत्र का मुझे कहीं से कहीं तक कोई भी नियम नहीं मिला है। हाँ, आपको सेल्फ अटेस्टेड दो फोटोकॉपी ले जानी है, जो आपने अपलोड किए थे वही दस्तावेज ले जाने हैं और सात नंबर का जो नियम है वो भी यही कहता है। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि सर हमें क्या शपथ प्रमाण पत्र भी ले जाना है? जी नहीं, शपथ प्रमाण पत्र अभी नहीं लगेगा। आठवां पॉइंट देखें, विवाह, जीवित संतानों आदि के संबंध में शपथ पत्र, वचन पत्र आदि नियुक्ति की प्रक्रिया के दौरान प्राप्त किए जा सकेंगे, यानी आपकी ज्वाइनिंग हुई तब, अभी वेरिफिकेशन है, वेरिफिकेशन में ये नहीं चाहिए। इसका दस्तावेजों के सत्यापन से कोई संबंध नहीं है, यानी इसका वेरिफिकेशन से कोई संबंध नहीं है आपका, चाहे शपथ पत्र हो चाहे वचन पत्र हो, ये अभी नहीं लगेगा।
जब आपकी ज्वाइनिंग होगी उस समय ये आपसे मांग लिया जाएगा और ज्वाइनिंग पे करीबन आपको पाँच दिन से लेके पंद्रह दिन का समय दिया जाता है, तो कहीं से कहीं तक कोई कन्फ्यूजन नहीं है दोस्तों। और ये भी नियम आपने देख ही लिया है कि आपके जो दस्तावेज हैं उनमें किसी तरह के टंकण त्रुटि, वर्तनी, अक्षर विन्यास आदि कैसी भी आपकी त्रुटि हो गई उससे कोई भी आपको परेशानी नहीं है। आपका सरनेम चेंज हो गया उससे भी कोई परेशानी नहीं है। शादी के बाद महिलाओं का सरनेम चेंज हो गया उससे भी कोई परेशानी नहीं है। तो यहाँ से यहाँ तक आप कोई भी कन्फ्यूजन मन में ना रखें। तो दोस्तों जितने आपके कन्फ्यूजन है और डेली जितने आप मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं उनने सबको लेकर मैंने एक वीडियो नहीं करीबन 10-10 वीडियो बनाए हैं हर एक क्वेश्चन पर। लेकिन फिर भी रिपीट क्वेश्चन वही आते हैं कि सर डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दें आप, सभी जिलों में वेरिफिकेशन सेंटर की लिस्ट ओपन हो रही है कि नहीं हो रही उसके बारे में बता दें, आरक्षण संबंधी डॉक्यूमेंट्स कब तक के मान रहेंगे, वेरिफिकेशन से कोई अतिरिक्त डॉक्यूमेंट्स लगेगा क्या, बीएड में चयन विषय होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। बहुत से ऐसे आपके जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, लगातार मैं वीडियो लाया हूं, लेकिन फिर भी वही जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वही जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, वो बार बार रिपीट हो रहे हैं। और इस समय थोड़ा सा मैं, आप जैसे जानते हो कि थोड़ा तो उस हिसाब से मैं रिप्लाई भी आपके क्वेश्चन का नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन वो जब क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं दोस्तों, तो उनका मुझे लगता है कि आप यदि कोई भी क्वेश्चन लेकर यहाँ पर मेरी प्लेलिस्ट या वीडियो देखेंगे तो उसमें हर एक क्वेश्चन का जवाब आपको मिल जाएगा। यदि मैं पांच वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे यकीन है कि पांच में से एक वीडियो तो आपको मिल ही जाएगा जो आपके क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, क्योंकि हर एक क्वेश्चन पे करीबन मैं पाँच से छः वीडियो ला चुका हूँ दोस्तों। तो कोई कन्फ्यूजन अपने मन में ना रखें, आराम से जाएँ और अपना वेरिफिकेशन कराएं। वर्ग दो की बात करूं तो सेम डॉक्यूमेंट्स उनको लगने हैं, सिर्फ मास्टर डिग्री उनसे नहीं मांगी गई है। तो यदि आपने अपलोड की है वर्ग दो वालों ने मास्टर डिग्री है तो डेफिनेटली आप ले जाना, यदि नहीं की है अपलोड तो आपको ग्रेजुएशन तक के जितने भी सर्टिफिकेट हैं, आपके फाइनल ईयर की मार्कशीट हो गई, आपके डीएड हो या डीएलएड हो या बीएड हो उससे संबंधित हो गई, रिजर्वेशन से संबंधित हो गई और आपके जो डेट ऑफ बर्थ से संबंधित हो गई, वही सब लगेगा। तो वर्ग दो वालों को घबराने की आवश्यकता नहीं है, फिर से वीडियो बना दूंगा एक और। तो ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। आपने इसको देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद।